पिछले कई महीनों से हम रोमियो नामक पुस्तक का अध्यायन कर रहे थे आज उसके पंद्र हुए अध्याय को खोल लें रोमियो की पत्री उसका पंद्र हुआ अध्याय कुल मिलाकर सोला अध्याय हैं और हम लगभग इस पुस्तक के अंतिम अध्याये में लगबग पहुँच चुके हैं पंद्रा और सूला के साथ-साथ ये अध्यायन खतम हो जाएगा उसके बाद प्रभु ने मदद की तो हम एक नया विशे लेंगे पिछले हफ्ते प्रभु के वचन से हमने एक महतुपूर्ण बाद देखी थी और वो बात ये थी कि जब पापी और अभागे हम लोगों को प्रभु ने अपनी दया और करुणा दिखा कर एक नया जीवन दिया तो हमारी जिम्मेदारी है कि हम कभी भी दूसरों के विरुद कोई कारिय ना करे हम सब इस बात को जानते हैं कि दुनिया में कई बार ऐसे लोग जिनसे हमारा कोई लेंदे नहीं है हमारा जिनसे कोई व्यवहर नहीं वो लोग हमारी बुराई करते हैं नोकरी के मामले में तो हमको मालूम है कि यदि दस लोगों को नोकरी चाहिए तो पांच से जादा अच्छी नोकरी नहीं होती है और इसलिए हर कोई चाहता है कि उसे अच्छी नोकरी मिले और इसलिए जो अच्छी नोकरी कर रहा है उसके विरुद कुछ ना कुछ बुराई करके उसकी जबरदस्ती गलती निकाल के उसको हटा कर लोग उसकी जगह पर नौकरी करने की कोशिश करते ही यह सब जगह होता है लेकिन प्रभु का वचन यह याद दिलाता है कि संसार के लोग बले ही इस तरह के कारी करें प्रभु के बच्चों को इस तरह का कारी में नहीं पढ़ना चाहिए इसका कारण क्या है कि मेरा और आपका जीवन प्रभु के नियंतरंड में है मुझे जो भलाई मिलनी है वो प्रभु मुझे देंगे मुझे उसके लिए सब कंट्रोल करने की जरूरत नहीं है और जो व्यक्ति मेरे विरुद बुराई करता है प्रभु देख रहे हैं और प्रभु इस बात को जान रहे हैं कि मेरा बच्चा फलाना व्यक्ति जो हर तरह से कठोर परिश्रम कर रहा है हर तरह से महनत कर रहा है और जो हर तरह से अपने जीवन में विश्वस्त है उसके विरुद लोग कारी कर रहे हैं तो इस विश्व के निर्माता इस विश्व के स्रिष्टा जब देखते हैं कि उनके बच्चे के साथ अन्याय हो रहा है तो जब जरूरी है उस समय स्रिष्टा एक्शन लेते हैं मैं और आप नहीं जानते कि मेरे और आपके स्रिष्टी करता किस तरह से ये कारी करते हैं लेकिन इस बाद को याद रखें करते हैं प्रभु के बच्चन में हम इस तरह के बहुत सारी घटनाएं पड़ते हैं जहां निर्दोष लोगों के विरुद लोगों ने कारी किया और वो निर्दोष प्यक्ति कुछ नहीं कर पाया सबसे अच्छा उदाहरण है याकूब नामक प्यक्ति के बारा बच्चे थे उसमें ग्यार हुआ बेटा जो देखने में भी बड़ा आकरशक था स्वभाव से भी बहुत अच्छा था वो अपने भाईयों की गलतियां या भाई लोग जो गलत कारी करते थे वो अपने बाजी को बता दिया करता था इसके कारण उसके भाईयों ने क्या किया उसको पकड़के पहले तो गड़े में डाल दिया सोचा कि कोई जानवर इसको खा जाए या वहां भूखा प्यासा पड़ा रहके मर जाए बाद में लेकिन उन में से एक दो भाईयों को लगा कि भाई का कारोबार करते थे तो उनको देखा थे इसको पकड़के बांद के उनके हाथ में बेच दिया थे उस महान व्यक्ति के जीवन चरित्र को हम सब जानते हैं यहां इस सभा में इस सत्संग में मैंने यूसफ नाम के उस जवान के साथ जो हुआ था वो घटना आपको सुनाई थ उसके भाईयों ने उसके साथ इतना अत्याचार किया लेकिन प्रभू उस बालक के या उस युवा के साथ था और किस तरह से वो युवा मिस्र देश में जाकर एक गुलाम के रूप में रहा और चूक ही वो सारा कारी इमान दरी से करता था इसलिए उसके उपर गलत आरोप लगाए गया आरोप इसलिए लगाए गया कि वो जो करता था वो सही था गलत कारी के लिए नहीं वो बिलकुल सही करता था सही कारी करने के बाद उसके उपर जूटा आरोप लगा के उसको जेल में डाल दिया लेकिन क्या हुआ जब प्रभू का समय आया तो उस समय दुनिय का सबसे बड़ा और सबसे शक्तिशाली देश था मिस्र जिसको हम एजिप्ट बोलते हैं वो एजिप्ट का महामंत्री बन गया है यह महामंत्री कौन होता है एक राजा के सिपाही सेनापती तमाम सारे मंत्री होते हैं लेकिन इन में जो व्यक्ति सबसे बड़ा होता है वो महा मंत्री होता है सारे मिस्र देश में सर्फ एक व्यक्ति था जो यूसफ से बड़ा था वो कौन मिस्र का जो शाहनशाह था शाहनशाह ने बाकी सारे अधिकार यूसफ को दे दिये देखिए उस घटना से लगभग 14 से 14 15 या मैंने हिसाब नहीं लगाए लेकिन जादा से जादा 20 साल पहले उसके भाईयों ने उसे धोखा दिया था उसको पहले तो मरने के लिए छोड़ दिया था बाद में उसे मारने के बदले गुलामी में बेच दिया वहाँ जाके मर खब जाएगा यह सोचा लेकिन 20 साल के बाद जिस देश में उसको गुलाम के रूप में भेजा गया था वो उस देश का महामंत्री बन जाता है ना केवल उस देश का महामंत्री बन जाता है उस देश में हर प्रकार की उन्नती का कारण बन गया उस देश में भयानक 7 साल के लिए भयानक अकाल पड़ा लेकिन इस यूसफ को प्रभु ने जो बुद्धी और जो ज्ञान दिया था उस ज्ञान के कारण अकाल के पहले के साथ सालों में उसने बहुत बड़े बड़े स्टोर हाउस बनवाए। यूसफ नाम के उस जवान ने बड़े बड़े गोदाम बनवाए। क्यों? इसलिए कि प्रभु ने उसको बुद्धी दी, प्रभु ने उसको ज्ञान दिया, प्रभु ने उसको सुरिच्छा दी और प्रभु ने उसको अधिकार प्रदयन किये जिसके द्वारा वो अपने आपको और सारे मिस्र देश के लोगों को बचा सके, मेरे प्रिये भाईयों और बेहनों, इस अध्याय से हम, प्रभु हमको क्या बताना चाहते हैं, उसको देखने से पहले, उसकी भूमिका के रूप में, आज मैं पुन आपको याद दिलाना चाहता हूँ, मैं और आप, ज आम आदमी नहीं है, हम इस पूरे लगभग आसीमित, विश्व के रेचेईता, विश्व के सृष्टा के बच्चे हैं, यह कोई छूटी चीज नहीं है, कोई छूटी बात नहीं है, और वो सृष्टा जिन्होंने हमारी सृष्टी की है, उनके बारे में प्रभु का वचन क कहता है कि परमेश्वर प्रेम है हमारे स्रिष्टी करता जिस तरह से मुझ से और आप से प्रेम करते हैं वो हम सोच नहीं सकते हैं माबाप बच्चों से किस तरह से प्रेम करते हैं यह हम जानते हैं कई बार माबाप बच्चों से अपने प्रेम के कारण जरूरी हुआ तो अप अपने जीवन की कुर्बानी के लिए तैयार हो जाते हैं। आपके जीवन में हमारी जो जरूरत है वो प्रभु जानते हैं हमारी जो मुसीबते हैं जो कठनाईया है प्रभु से जानते हैं सबसे बड़ी बात क्या है मेरे और आपके विरुद यदि कोई व्यक्ति कारी कर रहा है मुझे आपको यदि कोई व्यक्ति धोखा दे रहा है और समय आने पर प्रभू कारिवाही करेंगे मैंने एक वाक्य एक शब्द का प्रेव किया था समय आने पर उसके पीछे कारेंड है हर चीज के पीछे प्रभू का अपना समय होता है प्रभू का अपना टाइम टेबल होता है उस टाइम टेबल तक इंतजार करना मेरी और आपक जिम्मेदारी है ये बात भी मैं आपको बता दू जिस तरह से खाना पकाते समय हर चीज का अपना समय होता है मैं तो भाईया खाना वाना पकाना नहीं जानता लेकिन चाय अच्छी बना लेता हूं वो भी उत्तर भरती है अद्रक की चाय तो जमके अद्रक छील के कूट के उस समय तक वेच करना जरूरी होता है जो लोग नहीं जानते वो बगल में खड़े हो कि अरे चाय की पत्ती डाल दू ना चाय की पत्ती डाल दू ना काय को इंतिजार कर रहे हो उनको ये समझ में नहीं आता कि मैं समय के इंतिजार में हूँ चूंकि उसको बनाने में मैं ए जन्याय होता है जब दूसरे धोखा देते हैं तब मेरी और आपकी इच्छा होती है कि प्रभू तुरंत प्रभू कुछ कीजिए कायरिवाही कीजिए प्रभू थोड़ा सा इंतजार करते हैं क्यों इसलिए कि जब एक चाय बनाने वाला जानता है कि उसके लिए एक समय है उस समय तक इंतजार करना है तो जिस प्रभू ने इस पूरे विश्व की रचना की है उस प्रभू से ज़्यादा कौन जानता है कि समय सही है या भी समय नहीं हुआ है मैं और आप नहीं जानते इसलिए जब भी मेरे आपके जीवन में कोई जरूरत होती है या मेरे आपके देख रहे हैं इसके बावजूद हम प्रभू के बच्चे हैं इसलिए हम प्रभू के हातों सौंप देखी हैं प्रभू आप जानते हैं ये क्या हो रहा है मैं आपके हात में सौंप रहा हूँ और आपका जो समय है उस समय तक मैं इंतजार करूँगा ये पिछले हफते हमने ज में पढ़ते हैं हम बल्वानों को चाहिए कि निर्बलों की निर्बलता को सहे ना कि अपने आपको प्रसंद करें एक बात बताईए यदि आप अपने घर में मुझे खाने के लिए बुलाते हैं और यदि आपको लगता है कि शास्त्री सर आ रहे हैं इसलिए टेबल अच्छे तरह से जमाओ अपने पास जो सबसे कीमती कपड़ा है उसको टेबल पर डालो अपने पास जो सबसे कीमती प्लेट है कांच के प्लेट है उसको जमाओ सबसे अच्छे ग्लास जो महेंगवाले ग्लास हैं उसको सामने रखो और यदि मान लीजिए आपने सारी व्यवस्था कर दी और खाने के लिए आके मैं बैठा बैठते ही लापर भाई के कारेंट मेरा हाथ तकराया और आपका जो कीमती ग्लास था वो जमीन पर गर कर आपके सामने चकना चूर हो गया आपके साथ क्या होगा यदि आपकी जगह मैं होता तो मेरे तो दिल के हजार टुकड़े हो गये होते कि आई हाई हाई मेरा जो पर ये ग्लास था आज देखो शास्त्री सर ने उसकी क्या हालत कर दी और उसके बाद यदि मैं लापरवाही से बैठकर वो प्लेट मान लीजि मैं टेबल पर ही योग कर देता हूँ कि अरे फोन आया है और वो जो आपका कीमती बरतन था वो जमीन पर गर कर चकना चूर हो जाता है तो आपके दिल के अगले हजार टुकड़े हो जाएंगे होंगे या नहीं होंगे बिलकुल हो जाएगा लेकिन मान लीजिए मेरी आपका बच्चा जो दो साल का है वो टेबल पर बैठा है और उस बच्चे के लिए उपियुक्त खाना आपने टेबल पर रखा है खाने के साथ साथ वो बच्चा यदि एक चमच खा रहा है तो चार चमच टेबल पर फैलाता जा रहा है आप उसे डाटेंगे या नहीं क्यों अरे दो साल का बच्चा 20 साल के आदमी के समान थोड़ी खाएगा वो तो 2 साल वाले के समान ही खाएगा कल तीन साल का हो जाएगा थोड़ा सा और बेटर अपने हाथों को कंट्रोल करेगा लेकिन हम इस बात को जानते हैं कि जब तक वो 5 साल का नहीं हो जाएगा तब प्रॉपर्ली वो जिस तरह से दूसरे लोग प्लेट को हैंडल करते हैं उस तरह से वो नहीं कर पाएगा। बच्चे खाना खाते हैं, खाना भी फैलाते हैं, पानी भी फैला देते हैं, और जो पीने की जो चीजे हैं, यदि खीर सामने रखो तो खीर भी फैला देते हैं, चमच कई बार जमीन पर गिरा देते हैं, तो हर बात पर माबाप उसको थपड लगाते हैं, क्या दो साल का बच बच्चे को ट्रेनिंग नहीं है वो कमजोर है उसके हाथ एक बड़े व्यक्ति के समान वो नियंतरित नहीं कर पाता है और इस कारण वो मेरे आपकी तुलना में कमजोर है अब वो दो साल का बच्चा जब 60 साल का हो जाता है या 70 साल का हो जाता है और जब आप 90 साल के हो जाते हैं जब आपका सारे नियंतरण खतम हो जाता है और आप यों हिलते सर और हिलते हाथ के साथ साथ खाना खाते हैं होता है हर घर में होता है और इस तरह से खाते समय मान लीजे आपके हाथ से खाना बच्छा आके आपको दो थपड़ देता है कि कि डड़ी यह क्या हो रहा है ये खाना बाहर कैसे गर रहा है मारेगा ये मरेगा कभी थपड नहीं मरेगा क्यों अब वो आपका बच्छा झे कि जो डो साल का था और जो टेब्ल पर फैला रहा था उसको आपने शहा इसलिए कि आपको मालूम है कि दो साल के बच्चे के हाथ में नियंद्रण नहीं है, वो कमजोर है, कल को जब आप 90 साल के हो जाएंगे, जब आपका सर आपके नियंद्रण में नहीं होगा, जब आपके हाथ आपकी इच्छा के अनुसार नहीं चलेंगे, और जब खाना खाते समय, इस त खाना कम ना पड़ जाए और डैड़ी को भूका न रह जाना पड़े, मां को भूका न रह जाना पड़े, इसलिए वो आकर बाकायदा अपने हाथ में चम्मच लेकर खाना लेकर आपको डारेक्ली खिलाता है, क्यों? इसलिए कि आप कमजोर है, प्रभु का वच्छन यही तो कहता है कि हम जो बलवान है, हमारी जिम्मेदारी है कि कमजोर लोगों की कमजोरी को सहें, ना कि अपने आपको प्रसंद करें, उसके क्या मतलब है? अपने आपको प्रसंद ना करें, देखिए, एक बच्चा यह बहुत ही जादा बूड़ा व्यक्ति, टेबल पर बैठकर ख खाना फैला दे, तो टेबल गंदा हो जाता है, और उसके बाद टेबल पर जो कपड़ा पड़ा है, उसको साफ करना होगा, सारे बरतन साफ करने होगा, और कपड़े पे दी निशान पड़ जाते है, तो कई बार निशान साफ करना मुश्किल हो जाता है, और इसलिए हम क्य चाते हैं, हम चाते हैं कि कपड़ा साफ रहे, कपड़े पर दाग धबे ना पड़े, लेकिन प्रभु का वचन याद दिलाता है कि उस व्यक्ति की कमजोरी को सहते समय, हम सिर्फ अपनी सुविधा ना देखें, हम सिर्फ यह ना देखें कि कपड़ा गंदा ना हो जाए, व्यक्ति कमजोर है इस कारण उस व्यक्ति को हमारा सपोर्ट चाहिए हमारी मदद चाहिए आत्मिक जीवन के बारे में या आत्मिक जीवन में इसका एप्लिकेशन क्या है ये बात मैं आपको बताऊं हम मैं से हर व्यक्ति आत्मिक जीवन में अलग-अलग आवस्था में हैं इ दिलों का आत्मिक जीवन में शिशु हैं, मैंने आज से लगभग, 60 साल पहले प्रभु को ग्रहन किया था, पिछले 60 साल से मैं नए जीवन प्राप्त व्यक्ति हूँ, exactly कहा जाए तो 58 साल से, तो 58 साल प्रभु में रहने के कारण मेरे जीवन में जो विकास हुआ है, यदि मैं ये सोचूं कि कल को जिसने प्रभु को ग्रहन किया है, वो व्यक्ति आत्मिक जीवन में उतना बढ़ जाए, ये असंभव बात है, मान लिजे कि आपका 5 साल का बच्चा है, वो खेल रहा है, आप 30 साल के हैं और बाकाइदा व्यायाम कर रहे हैं, व्यायाम करने के लिए आपने एक हाथ में 5 किलो का वेट लिया, दूसरे हाथ में 5 किलो का वेट लिया, और आप बाकाइदा खड़े होकर आप भ्यास कर रहे हैं और आपका पांच साल का बच्चा मचल जाता है कि डैडी मैं भी करूंगा तो क्या आप पांच पांच किलो के वो वजन अपने बच्चे के हाथ में दे देंगे क्या अरे वो पांच साल का है वो पांच किलो का एक वजन नहीं उठा सकता और आप दो दो वजन उसके हाथ म डे देंगे क्या नहीं जब बच्चा मचल जाता है तो हम बच्चे को डाइटते नहीं है बलकφी बच्चे को यह समझाने की कोशिश करते हैं बेटा यह बहुत ज़्यादा वजन ज़्यादा है और इसलिए हम दोने वजन रखे उससे कहते हैं कि जरा उठा और जो उठाने की कोशिश करता है और उसको पता चलता है कि ये वजन मेरे लिए बहुत भारी है तब आप उसको बताते हैं बेटा तुम अभी छोटे हो तुम जब डैडी के समान बड़े हो जाओगे तो ये वजन उठाने लगोगे लेकिन ऐसा कोई पिता है क् बच्चे से नाराज हो जाए क्यों नहीं उठा पा रहे है मान लीजे वो व्यायाम कर रहा है उसके बाद बच्चे से कहता उठा पांच साल का बच्चे क्या उठाएगा उसको पांच साल का वो बच्चा आके उसको एक वजन को उठाने की कोशिश करेगा नहीं उठा पाए है कि हमारा विकास कितना हुआ है हमारी उमर कितनी है हमारी ताकत कितनी है और उसको मन में रखकर हम कमजोर लोगों की कमजोरियों को सह लेते हैं प्रिय भाईयों प्रिय बहनों आज इस सभा में जितने लोग एकत रिख हुए हैं हम में से हर व्यक्ति आत्मिक जीवन के अलग अलग लेवल पर है और इसलिए जो व्यक्ति आत्मिक जीवन में काफी उन्नती कर गया ये उसके लिए जरूरी है कि जिनों ने उसके समान उन्नती नहीं की है उन लोगों के साथ बहुती सहनशीलता के साथ व्यवहार करें उन लोगों के साथ बहुत ही दया के साथ प्यवहार करें क्योंकि उनके जीवन में यदि कोई कमी या घटी आती है तो वो कमी या घटी इसलिए है कि वो मेरे समाना हुआ आत्मिक जीवन में अभी नहीं बड़ा है यह है जो प्रबु का वचन कह रहा है कि हम बलवानों को चाहिए कि निर्बलों की निर्बलताओं को सहे मतलब हम जो ताकतवार हैं यह उनकी जिम्मेदारी है कि जो लोग कमजोर हैं उनकी कमजोरियों को सहे हम अपने आपको प्रसंद करने की कोशिश ना करें वो कमजोर है उ जब आप चमच से खाना खिलाएंगे तो हो सकता है थोड़ा बहुत खाना आपके उपर भी गिरे वो बच्चा ये नहीं जानता कि खाने के समय बोलना है नहीं चाहिए और जब उसके मूँ में खाना है उस समय यह दि उसको एकदम से चीक आ जाती है तो उसके मूँ में जितन इसी तरह से जब हम अपने बुजर्ग बा या बाब को खिलाते हैं तो इस बात की संबाद नहीं कि उनको चीक आए और वो सारा खाना हमारे उपर गिरे प्रभू का वच्चन याद दिलाता है जो जीवन में मजबूत है उसको हमेशे याद रखना चाहिए कि मैं बस अपने अपने आपको प्रसंद करू नहीं मेरा नजरिया ये होना चाहिए कि मुझे प्रभू ने अनुग्रह दिया है मैं अपने आत्मिक जीवन में इतना बढ़ गया हूँ और इस कारण अब अपने स्वार्थ को देखने के बदले मैं जाकर अपने भाई अपने बहन की मदद कर होना मेरी और आपकी जिम्मेदारी है यदि हम ऐसा करेंगे तो उसका क्या रिजल्ट हो गए ये भी मैं आपको बताता हूँ मैंने जैसा मैं कई बार आपको याद दिलाता हूँ मैंने भी दो बच्चे पाले हैं दोनों की शादी हो गई है दोनों अपने पैर पर लग गए हैं लेकिन पिछले दो साल जब मैं अपने जीवन की कटिन परिस्तिती से होकर गुजरा तब मैंने रिजल्ट देखा कि आपने बच्चे के जीवन में जो निवेश किया है वो किस सरह से आपको वापस मिलता है मैंने बात आपको बताई थी कि सन 2017 में तीन बार मेरी सरजरी ह कुई थी उसमें से दो सरजरी ऐसी थी जिसमें मैं बिलकुल असहाय हो गया था और ये जरूरी था कि 2400 गंटे कोई व्यक्ति मुझे पर नजर रखे इतना ही नहीं हर घंटे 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 मुझे बुला कर पानी पिलाए मैं तो नशे में था वो सरजरी के लिए जो करते ह हैं उसका तो मैं घंटे घंटे तो जाग नहीं सकता मैं तो पूरे समय बेहोश था लेकिन मेरा बेटा पूरे समय एक किताब लेके कुरसी पर बैठके पढ़ता रहा रात को भी और घंटे घंटे मुझे बुला कर उसने पानी पिलाया कंडिशन ये था एक बार पानी एक ब और नमक डाला हुए नीबू के रस फिर पानी फिर नमक इस तरह पिलाया उसने आजकल मेरी बीटिया घर पे है कमजोर है लेकिन कई बार जब मां घर से बाहर चली जाती है तो बीटिया इस बात को जानती है कि डैडी तो किचन के बारे में कुछ नहीं जानते बस चाय बनाना जानते हैं कई बार जब खाने का समय होता है तब वो कहते हैं डैडी आप परिशन मत हो जाईए आप कहें को परिशन होते हैं मैं प्लेट खाना बरतन चमच पानी साब उठा के टीबल पर रख दूगी उसके बाद आपको बुला दूगी तो मैंने अपने जीवन में आज से पिछले 30 और 35 साल के बीच में अपने बच्चों को पालने के लिए जो इन्वेस्टमेंट किया था आज मुझे उसका परिणा मिल रहा है और मुझे अब इस बात का यकीन है कि कल को यदी मैं शेरियर में कमजोर हो जाऊंगा तो मेरे मैं और आप प्रभू ने मुझे और आपको जो जिम्मेदारी दी है उस जिम्मेदारी को पूर्ण करेंगे तो प्रभू उसको देखेंगे और प्रभू उसका फल मुझे और आपको देखेंगे देखिए तेरहुए पदमे हम पढ़ते हैं तेरहुए पदमे लिखा है परम जो हमको जीवन में आशा देते हैं, जो हमको जीवन में उम्मीद देते हैं, वे तुम्हें विश्वास करने में सब प्रकार के आनंद और शांती से परिपूर्ण करें। परिपूर्ण करें के क्या मतलब है, पहले हम उसको जरा देख लें। आप उससे क्या कहते हैं, अरे भीया डालो जरा आराम से, तबियत से इसको भरके डालो, ये है भरपूर्ण का मतलब, प्रभू का वचन ये याद दिलाता है कि जब प्रभू देते हैं, तो नाप नाप के, थोड़ा थोड़ा करके, नियंतरन करके नहीं, प्रभू मुझे और आपको जब देते हैं, तब वहां लिखा हुए परिपूर्ण करके देंगे, एक गलास में पानी परिपूर्ण कब होता है, जब आप गलास में पानी डालते जाते हैं, डालते जाते हैं, आदा हो गया तो परिपूर्ण हो गया क्या, जी नहीं, तीन चौथा ही हो गया तो जी नहीं जब ग्लास भरके ग्लास का पानी बाहर गिरने लगे तब हम कहेंगे कि हाँ ग्लास में पानी परिपूर्ण हो गया है प्रभू का वैचन ये बात याद दिलाता है कि प्रभू के जो बच्चे प्रभू के कहे अनुसार चलते हैं जब मौका आता है वापस देने का तब प्रभू उस व्यक्ति को दो चीज़ों से परिपूर्ण करते हैं पहला है आनंद और दूसरी बात है शांती यहां यह नहीं लिखा हुआ है कि प्रभू तुमको आनंद दे यह नहीं लिखा हुआ है कि प्रभू तुमको शांती दे यह प्रभू का वचन है प्रभू क आनंद और शांती से परिपूर्ण करें मतलब इतनी शांती और इतना आनंद हमारे जीवन में प्रभू देते हैं कि वो हमारे जीवन से जिस तरह से भरे गुए ग्लास में से बाहर को पानी या दूद उमंड जाता है उस तरह से मुझे और आपको जो आनंद और शांती जिनके जीवन में तमाम तरह की परेशानिया हैं। दुख है, दर्द है, बीमारी है, परेशानिया हैं। लेकिन इसके बावजूद वो लोग हमेशा खुश रहते हैं। ऐसे लोगों को आपने देखा हैं कि मैंने तो अपने जीवन में इस तरह के बहुत सारे लोग देखे है बिल्कि मेरी असली ट्रेनिंग ऐसे व्यक्ति के साथ हुई थी MSC करने के बाद मैं अपने दादा जी के साथ तीन साल रहा था बस हमारा जो गाउं है उस गाउं में हमारा अकेला बड़ा सा घर था उसमें मैं और दादा जी अकेले रहते थे दादा जी उसमें 80 साल से उपर के हो गए थे उनको हमेशा हाथ के जो जोड है घुटनों के जो जोड है 2400 घंटे उनको दर्द रहता था लेकिन मैंने अपने सारे जीवन में इतना प्रसन्य चित व्यक्ति नहीं देखा वो जीखती जो 2400 घंटे दर्द के साथ संगर्श कर रहा है रात को जब वो लेटते थे तो उनके पेट में भयानक दर्द होता था वो एक बड़ा सा तकी अपने बगल में रख कर सोते थे और रात को जब दर्द भयानक दर्द होता था तो वो स्तकीय को कस कर पकड लेते थे उसके अलावा कोई तरीका नहीं था ये मैं आज से 40 साल पहले की बात बता रहा हूं उस समय आज के समान ना तो अस्पताल थे ना डॉक्टर थे ना ही आज की दवाएं थी और हमारा घाव अस्पतालों से इतना दूर था कि वहाँ एकदम से मदद ना मिल पाए लेकिन मेरे दादा जी जो 2400 गंटे इतना दर्द सहते थे वो जीवन में हमेशा इतना खुश रहते थे मुस्करा कर बात करते थे हमेशा बड़ी आशा के साथ बात करते थे उनका रहसी क्या था? रहसी ये था कि जीवन बर प्रभु के साथ चलने के कारण जीवन बर प्रभु की निकटता में रहने के कारण प्रभु ने उनका जीवन हर तरह के आनंद और शांती से परिपूर्ण कर दिया था पाकी जिनकी शादी होनी थी वो सब शादी होके जा चुके थे, बस हम दो प्राणी घर में थे, मैं तो खाना बना न जानता नहीं था, दादा जी से खाना बनाय नहीं जाता था, पता नहीं हम लोगों ने वो तीन साल कैसे काटे, वो अलग कहानी है, लेकिन मैं कभी नहीं भ बैठूं, 45 मिनिट प्रार्थना करते थे, अच्छे अच्छे सो जाते थे, मैं जाके उनकी प्रार्थना सुनता था, 8.45 पर उठके पानी वानी पीके, वो 9 बजे लेट लिये, लेटते ही उनको नीन्द आ जाती थी, उसके बाद रात को 2 बजे उठ जाते थे, उठकर 4 बजे तक वो घुटने पर खाड़े होकर प्रार्थना करते थे, उनके घुटने वहाँ पे स्किन इतना मोटा हो गया था, कि हम बीच वीच मैं ब्लेड से उसे काटता था, 2 से 4 तक प्रार्थना करने के बाद फिर एक घंटा लेट जाते थे, 5 बजे उठकर फिर 6 बजे तक प्रार्थना करते थे, 6 बजे उठकर वो कॉफी बनाकर, ब्लैक कॉफी बनाकर मुझे पिलाते थे, जिससे कि मैं वहाँ पास में नोकरी करता था, मैं नोकरी के लिए जा सकूँ, वो व्यक्ति प्रभू की निकटता में इतना समय बिताता था, मेरे दादा जी बिताते थे, कि उस प्रभू की निकटता के कारण, प्रभु ने उनको इतना आनंद और उनको इतनी शांती दे दी थी और इतना भरपूर हो गया था कि उस व्यक्ति से बात करो तो दिन बर के सारे दुख और दर्द भूल जाता था मेरे जीवन के बहुत महतवपूर्ण तीन साल थे जब मैंने अपने जीवन में ये पाठ अच्छी तरह से देखा कि यदि कोई व्यक्ति प्रभु के निकट है तो सारे दुख और दर्द को भूल कर उसका जीवन आनंद और शामती से किस तरह से परिपूर्ण हो जाता है प्रभु की दया है प्रभु की करुणा है आज शाम को जितने भाई और बेहन प्रभु का वचन सुन रहे हैं उनको ये दो बाते हैं जो मैं याद दिलाना चाहता हूँ पहली बात हम में से जो भी अपने जीवन में बलवान हैं ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने से कमजोर लोगों का ख्याल रखें उनकी कमजोरी को सहें अपने व्यक्ति का स्वार्थ को ना देखें उस व्यक्ति की मदद करें और जब हम इस तरह से करेंगे तब हम प्रभु के करीब हो जाएंगे प्रभु के निकट हो जाएंगे और जब हम इस तरह से प्रभु के निकट हो जाएंगे तो प्रभु की शांती और प्रभु का आनन हमको पूर्न रूप से भरपूर कर देगा लबालब भर दे, प्रभू हमको भर देंगे, और वो बहकर उवर्ण लगेगा, बाकी लोग भी उसको देख सकेंगे, बाकी लोग भी आननद प्राप्त करेंगे. एक तीसरी बात जो अक्सर मैं बताया करता हूँ फिर से याद देलाना चाहता हूँ आज संध्या इस सभा में यदि कोई भी भाई या बहन है जिनोंने प्रभु ईशु को मुक्ति दाता के रूप में पहचाना नहीं है मेरे प्रिय भाई मेरी प्रिय बहन जिसने भी इस संसार में जन्म लिया है वो पापी है प्रभु का वचन याद दिलाता है कि पाप की मजदूरी मृत्यू है लेकिन प्रभु का वचन ये भी याद दिलाता है कि प्रभु ने इस संसार से इतना प्रेम किया कि उन्होंने अपना एक लोता पुत्र दे दिया ताकि जो कोई उस पुत्र पर विश्वास करे वो नाश नहो लेकिन शाश्वत जीवन पाए वो शाश्वत जीवन आपको प्रदान करने के लिए प्रभूई संसार में पधारे थे यदि ऐसा कोई व्यक्ती है जिसने आज तक कि ये शाश्वत जीवन नहीं पाया है, तो आज इस सभा के आखर में, मुझ से आकर बात कर ले, या भाई जैफरी से आकर बात कर ले, हम इसके बारे में आपको और विस्तार से बताएंगे, जिससे कि आपके जीवन में वही खुशी हो, जो हम सब के जीवन में हैं, इन बातों को समझने के लिए, प्रबु आप सब की मदद करे, जै मसे के!